Sridevi की मौत को लेकर जितने भी सवाल उठाए जा रहे थे, अब उन सब पर रोक लग गई है। Dubai Police की ओर से Sridevi की मौत का केस अब बंद कर दिया गया है और इस मामले में अब पति Boney Kapoor को भी क्लीन चिट मिल गई है। आपको बता दें कि पहले इस मामले को लेकर कई प्रकार के सवाल खड़े किए गए थे कि जिस वक्त ये हादसा हुआ, आखिर उनके पति Boney Kapoor थे कहाँ और क्या उन्हें ज़रा भी अंदेशा नहीं हुआ उनके बाथरूम में गिरने का। लेकिन Dubai Police द्वारा दी गई क्लीन चिट के बाद अब सारे सवालों पर विराम लग गया है। Sridevi के साथ काम कर चुके पाकिस्तानी अभिनेता अदनान सिद्दीकी का बयान सामने आया है। इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक अदनान इस वक्त Dubai में ही है और क्योंकि वो पूरे कपूर परिवार को अच्छे से जानते हैं, Sridevi की मौत की खबर सुनकर उन्होंने Boney Kapoor से वहां मुलाकात भी की। इंडियन एक्सप्रेस की खबर में अदनान ने कहा है कि मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे फिल्म मॉम में उनके साथ काम करने का मौका मिला और ये जानकर बेहद दुखी हूँ कि अब वो इस दुनिया में नहीं है। अदनान ने आगे कहा कि जब मैं Sridevi की मौत की खबर सुनने के बाद Boney Kapoor से मिला तो वो बच्चों की तरह रो रहे थे। Sridevi के पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए आज लाया जाएगा। इसके बाद आज दोपहर करीब एक बजे उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। करीब रात के साढ़े दस बजे एयरपोर्ट के गेट नंबर आठ से Sridevi के पार्थिव शरीर को प्राइवेट जेट से लाया गया, जिसके बाद उनके पार्थिव शरीर को उनके भाग्य बंगले पर अंतिम दर्शन के लिए ले जाया जाएगा, जहां कुछ खास लोगों को ही जाने की अनुमति दी जाएगी। भांजे मोहित मारवा की शादी में शिरकत करने Sridevi पति Boney Kapoor और छोटी बेटी खुशी कपूर के साथ Dubai गई थी। शादी खत्म होने के बाद पूरा परिवार Dubai से मुंबई लौट आया था, लेकिन Sridevi Dubai में ही रुक गई थी। बताया जा रहा है कि शादी खत्म होने के बाद भी Sridevi Dubai में ही थी, क्योंकि वो वहां एक पेंटिंग की प्रदर्शनी में हिस्सा लेने वाली थी, जहां उनकी बनाई गई पेंटिंग्स की भी नीलामी होने वाली थी। लेकिन इससे पहले ही शनिवार की रात को उनका बाथटब में गिरकर डूबने के कारण निधन हो गया। उस वक्त Boney Kapoor Sridevi के साथ रूम में ही मौजूद थे। Boney Kapoor Sridevi को सरप्राइज देने के लिए वापस Dubai पहुंचे थे। और बॉलीवुड अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड JUNCTION।